नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो दोस्तों बात करने वाले हैं zomato share के बारे में। और बहुत सारे कमेंट्स आते हैं zomato से रिलेटेड, तो आज उसी की बात करने वाले हैं कि कहां पर आपको बाइंग लेवल करनी है और क्या आपको इसमें बने रहना है या आपको सेल आउट कर देना है दोस्तों। तो दोस्तों zomato का स्टॉक आज आपको देखने को मिल रहा है लगभग अठहत्तर रुपये चालीस पैसे पर। और अगर बात करते हैं पिछले वन मंथ की, तो वन मंथ में जो सबसे ज़्यादा गिरावट थी दोस्तों वो अठहत्तर रुपये पचास पैसे थी, यानी कि अभी भी आपको बीस पैसे लो पर देखने को मिल रहा है पिछले एक महीने में। बात कर लेते हैं इस कंपनी में कि मैक्सिमम कितनी गिरावट है। तो दोस्तों आप देख सकते हो, अगर मैक्सिमम गिरावट की बात करते हैं तो फिलहाल आज की गिरावट आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगी, इससे नीचे स्टॉक प्राइस बिल्कुल भी नहीं गया। ऊपर की बात करते हैं तो एक सौ साठ रुपये के आसपास इसका जो स्टॉक प्राइस चला गया था। बात करते हैं दोस्तों कंपनी कैसी है, तो बात करेंगे तो मार्केट कैपिटल दोस्तों उनसठ हज़ार करोड़ रुपए है। फिलहाल कंपनी के ऊपर कर्ज देखने को नहीं मिलता है। साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं बिजनेस की, तो कंपनी का बिजनेस बहुत अच्छा है, बिजनेस में कोई कमी नहीं है। पर पर दोस्तों जो कंपनी है वो कंटिन्यू प्रॉफिट की जगह लॉस ही बुक कर रही है, यानी कि प्रॉफिट देखने को नहीं मिल रहा। कंपनी के जो खर्चे हैं ना, जो एक्सपेंस है दोस्तों, उस पर जो है कंपनी लगाम नहीं लगा पा रही है। और फिलहाल इस गिरावट में जो अभी आपको गिरावट देखने को मिल रही है, हो सकता है आने वाले एक दो क्वार्टर के बाद आपको इस कंपनी में भी प्रॉफिट देखने को मिल जाए, ऐसा कहा जा सकता है। दोस्तों अगर बात करते हैं इस कंपनी में कहां पर बाइंग करनी चाहिए, तो अगर हम बात करते हैं पिछले वन मंथ की, तो वन मंथ में कई बार गिरावट आई, ऐसा देखने को मिला कि रसिया एंड यूक्रेन वॉर की वजह से स्टॉक मार्केट में गिरावट आई। आज भी आपको बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिली दोस्तों। उसके बावजूद भी ये जो स्टॉक प्राइस है दोस्तों लगभग सत्तर से अस्सी के बीच चल रहा है, तो इससे नीचे आने आ, नहीं आ रहा है। सत्तर अस्सी रुपये के आसपास आपको देखने को मिल रहा है। अगर इससे ज़्यादा भी गिरावट आती है तब भी हम मान के चल सकते हैं कि सत्तर अस्सी के आसपास ही इसका प्राइस रहने वाला है। तो अगर आप zomato कंपनी का स्टॉक प्राइस बाय करना सोच रहे हैं या बाय करने बाय कर रखा है दोस्तों, तो आप सत्तर अस्सी के आसपास आप इसको बाय करके चल सकते हैं। वैसे इसके जो टारगेट है दोस्तों 150 के आसपास बताए जाते हैं, यानी कि अगर स्टॉक मार्केट में तेजी आती है तो डेढ़ सौ रुपये के स्टॉक प्राइस पर ये पहुंच जाएगा। तो स्टॉक अच्छा है, आने वाले समय में काफ़ी उम्मीदें हैं इस स्टॉक से, तो आप इसको स्टॉक को बाय करके चल सकते हैं। और रही मार्केट में गिरावट की, तो अभी जिस तरीके से आपको शेयर मार्केट में गिरावट देखने को मिल रही है, ग्लोबली आपको गिरावट देखने को मिल रही है, क्रूड ऑयल में फिलहाल आग लग रखी है, आपको पता है अभी तक के सबसे महंगे स्तर पर अभी आपको क्रूड ऑयल देखने को मिल रहा है, क्योंकि आपको पता है कि दोस्तों यूक्रेन एंड रसिया के वॉर की वजह से दोनों देश जो हैं फिलहाल आपको जो गैस, नेचुरल गैस और ऑयल की सप्लाई है वो नहीं कर पा रहे हैं क्रूड ऑयल की, यानी कि कच्चे तेल की। तो उस वजह से जो बाकी देश हैं उन्होंने क्रूड ऑयल के दाम बढ़ा दिए हैं। उसी चीज़ का जो असर है दोस्तों, क्योंकि तेल से सभी चीज़ प्रभावित होती हैं, ट्रांसपोर्ट वगैरह में लगता है, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ चलती हैं दोस्तों, जनरेटर चलते हैं, तो हर जगह आपको डीजल एंड पेट्रोल की आवश्यकता होती है। तो इसीलिए स्टॉक मार्केट में गिरावट देखने को मिल रही है। साथ ही साथ वर्ल्ड वॉर की बात भी चल रही है, जिसने पूरी स्टॉक मार्केट को हिलाकर रख दिया है दोस्तों। तो ऐसे में आप अगर पेनी स्टॉक खरीदना चाहते हैं दोस्तों, इसको भी आप पेनी स्टॉक ही मानकर चलिए zomato का, क्योंकि फिलहाल अभी भी इसकी प्राइस कम है।
और सत्तर अठहत्तर रुपये के आसपास देखने को मिल जाते हैं। वैसे दस पंद्रह रुपये का जो स्टॉक है वो पेनी स्टॉक में आता है, पर यह भी एक ऐसे समय पर चल रहा है जहां पर आप इसको सोचकर चल सकते हैं। तो ऐसे स्टॉक में आपको इन्वेस्टमेंट बहुत सोच समझ कर करनी है दोस्तों। अभी अगर आप इसको खरीदने की सोच रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा दस या पाँच स्टॉक ही बाय करके चलें, ज़्यादा ना खरीदें। अगर आप इससे अच्छी कंपनी मैं आपको बताने वाला हूं, तीन ऐसे स्टॉक अगर आपका थोड़े ज़्यादा पैसों का नज़रिया है, आप दो तीन हज़ार रुपये लगाना चाहते हैं दोस्तों, तो तीन ऐसे स्टॉक जो आज की तारीख में बहुत सस्ते देखने को मिल रहे हैं वो मैं आपको बताने वाला हूं। फिलहाल अगर हम बात करते हैं आज की, तो zomato का स्टॉक कितना टूटा, सिर्फ और सिर्फ टू पॉइंट वन टू परसेंट। अगर हम बात करते हैं दोस्तों इससे ज़्यादा जो स्ट्रॉन्ग कंपनी है जिनकी मार्केट कैपिटल लाखों में है वो दो परसेंट से भी ज़्यादा टूट चुके हैं दोस्तों। चलिए बजाज फाइनेंस की बात करते हैं, कितना टूट चुका है, साढ़े चार परसेंट। बजाज करते हैं दोस्तों, एशियन पेंट की तीन परसेंट से ज़्यादा टूट चुका है, टाइटन की बात करते हैं तीन परसेंट से ज़्यादा टूट चुका है। तो आप समझ सकते हो उसकी अपेक्षा zomato का स्टॉक तो सिर्फ दो परसेंट टूटा है आज, जबकि बहुत तगड़ी गिरावट है। तो आप zomato का स्टॉक भी बाय करके चल सकते हैं। और अगर मेरी मानेंगे अच्छी कंपनी में पैसा लगाएंगे तो दोस्तों बजाज फाइनेंस का आप देख सकते हैं। अगर आज की बात करते हैं बजाज फाइनेंस की, तो दोस्तों आज आपको चार साढ़े चार परसेंट की जिससे ज़्यादा की गिरावट देखने को मिल रही है और एक अच्छे लेवल देखने को मिल रहे हैं। क्योंकि रिटर्न की बात करते हैं पिछले पाँच साल की, तो छप्पर फाड़ रिटर्न इस कंपनी ने दिए हैं चार सौ उनहत्तर परसेंट। तो इस कंपनी में अगर आप बजाज फाइनेंस में आ, स्टडी करके चलेंगे एंड बाइंग करके चलेंगे तो वो बहुत ज़्यादा बेटर रहने वाला है किसी भी कमज़ोर कंपनी की अपेक्षा। साथ ही साथ अगर दूसरी कंपनी की बात करते हैं दोस्तों, एशियन पेंट बहुत ही अच्छी कंपनी है। बात करते हैं दोस्तों आज की तीन परसेंट से ज़्यादा टूट चुका है। और बात करेंगे दोस्तों पाँच साल के रिटर्न की, तो आप देख सकते हो लगभग दो एक सौ सत्तावन परसेंट से ज़्यादा की रिटर्न। तो बहुत ही अच्छी कंपनी है, एशियन पेंट को स्टडी कर सकते हैं। तीसरी कंपनी जो मेरी मनपसंद कंपनी है दोस्तों, यहाँ पर भी आप देख सकते हो टाइटन कंपनी, इसकी बात करते हैं पाँच साल के अगर रिटर्न देखेंगे दोस्तों छप्पर फाड़ रिटर्न है चार सौ छब्बीस परसेंट। अभी भी आपको अगर आज की बात करते हैं तो ये स्टॉक भी आपको लगभग चार परसेंट के आसपास गिरावट में देखने को मिल रहा है। ये ऐसी कंपनी है दोस्तों जिनको आप फोकस करके चल सकते हैं। आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching video.